अस्सलाम वालेकुम Grade 5, my name is Sadaf and I am your computer teacher. Students, हम लोग आज सॉल्व करने जा रहे हैं अपना Test Paper जो कि कंसिस्ट करता है हमारे बुक के चैप्टर नंबर 7, 8, 9 और 10 पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। स्टूडेंट्स, आज हम लोग Test Paper को सॉल्व करने जा रहे हैं जो कि कंसिस्ट करता है हमारी बुक Online विद कंप्यूटर्स के चैप्टर नंबर 7, 8, 9 और 10 पर। तो सबसे पहले रिकॉल कर लेते हैं कि इन चैप्टर्स में हम लोगों ने क्या पढ़ा है। तो स्टूडेंट्स, चैप्टर नंबर 7 था विंडोज़ एक्सेसरीज के बारे में, जिसमें हम लोगों ने विंडोज़ में प्रेजेंट कुछ प्रोग्राम्स के बारे में पढ़ा था, जैसे कि नोटपैड, वर्डपैड, स्निपिंग टूल, इसके अलावा स्टिकी नोट्स पढ़े थे और कैलकुलेटर पढ़ा था। स्टूडेंट्स, चैप्टर नंबर 8 में हम लोगों ने पढ़ा था more features of M S Word. हम लोगों ने एम एस वर्ड के कुछ फीचर्स को उस चैप्टर में पढ़ा था कि किस तरह से आप लोग के किस तरह से आप लोग एम एस वर्ड में टेक्स्ट को इंसर्ट करते हैं, पिक्चर्स को इंसर्ट करते हैं और शेप्स को इंसर्ट करते हैं। चैप्टर नंबर 9 में हम लोगों ने पढ़ा था कि आप लोग किस तरह से एम एस वर्ड में फॉर्मेटिंग और एडिटिंग करते हैं। चैप्टर नंबर 10 था स्टूडेंट्स एम एस पावर पॉइंट के बारे में। एम एस पावर पॉइंट में हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से आप लोग प्रेजेंटेशन क्रिएट करते हैं और किस तरह से आप लोग स्लाइड्स बनाते हैं, उनमें टेक्स्ट ऐड करते हैं और शेप्स और पिक्चर्स को ऐड करते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स अपना Test Paper शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, यानी कि आप लोगों के पास हैं कुछ स्टेटमेंट्स और उनमें है ब्लैंक्स और उन ब्लैंक्स को आप लोगों ने फिल करना है सूटेबल वर्ड्स के साथ। चलिए शुरू करें। फर्स्ट स्टेटमेंट देखिए, a notepad file has dash extension. Students, हम लोगों ने पढ़ा था कि जब भी हम लोग किसी फाइल को सेव करते हैं तो उस फाइल के नाम के साथ एक एक्सटेंशन भी आ रही होती है। जैसे आप लोग एम एस वर्ड की फाइल को सेव करते हैं तो उसके साथ डॉट डॉक आ रही होती है एक्सटेंशन, ठीक है। उसी तरह से इमेजेस के साथ डॉट जेपीजी आती है। तो स्टूडेंट्स, नोटपैड की फाइल को जब हम लोग सेव करते हैं अपने कंप्यूटर्स में तो उसके नाम के साथ कौन सी एक्सटेंशन आती है? डॉट टी एक्स टी आती है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, इस ब्लैंक में हम लोग लिख लेते हैं डॉट टी एक्स टी, क्योंकि स्टूडेंट्स नोटपैड की जो फाइल होती है वो बेसिकली होती है टेक्स्ट फाइल, इसीलिए उसके साथ एक्सटेंशन यूज होती है dot T X T. Next statement देखिए, नेक्स्ट स्टेटमेंट है the dash bar is present at top of the window and displays the title of document. Students, वो कौन सी बार थी जो कि हमारी विंडो के टॉप में प्रेजेंट होती है और हमारे डॉक्यूमेंट का नाम शो करती है? जी याद करें, वो थी टाइटल बार। टाइटल बार में हम लोगों ने पढ़ा था कि ये शो करती है हमारे करंट डॉक्यूमेंट का नाम और करंट विंडो का नाम। इसलिए स्टूडेंट्स यहाँ ब्लैंक में हम लोग क्या लिखने वाले हैं, यहाँ हम लिखेंगे टाइटल बार। चलिए लिखिए मेरे साथ।
जी, थर्ड स्टेटमेंट देखिए। थर्ड स्टेटमेंट है the dash tool is used to take screenshots. याद करें chapter number 7 Windows accessories, वहां हम लोगों ने एक प्रोग्राम ऐसा पढ़ा था जिसके जरिए हम लोग क्या करते थे, अपनी करंट स्क्रीन के स्क्रीनशॉट्स ले सकते थे। स्टूडेंट्स याद करें वो प्रोग्राम कौन सा था? वो था स्निपिंग टूल। हम लोगों ने स्निपिंग टूल को यूज किया था अपनी करंट स्क्रीन के स्क्रीनशॉट्स लेने के लिए। तो ब्लैंक में मेरे साथ लिखिए स्निपिंग टूल। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए स्टूडेंट, स्टेटमेंट नंबर 4 देखिए। In MS Word the insertion point moves to dash as we type. Insertion point हम लोगों ने पढ़ा था MS Word में, जहां से हम लोग टाइपिंग शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स जैसे जैसे हम लोग टाइप करते जाते हैं इंसर्शन पॉइंट कहाँ मूव करता जाता है, लेफ्ट या राइट? राइट मूव करता है, क्योंकि हमारी टाइपिंग की डायरेक्शन क्या होती है, लेफ्ट टू राइट होती है। इसीलिए स्टूडेंट्स इंसर्शन पॉइंट किस तरफ को मूव करता है, राइट साइड पे मूव करता है। तो यहाँ ब्लैंक में मेरे साथ लिख लीजिए राइट। जी, अब हमारे पार्ट ए की लास्ट स्टेटमेंट बची है, चलिए देखिए क्या है। You can dash your text right, left और सेंटर। याद करें हम लोग टेक्स्ट को क्या कर सकते हैं, राइट, लेफ्ट या सेंटर में। हम टेक्स्ट को कर सकते हैं अलाइन। अलाइनमेंट्स याद है ना हम लोगों ने कितनी अलाइनमेंट्स पढ़ी थी? हम लोगों ने 4 अलाइनमेंट्स पढ़ी थी, राइट, लेफ्ट, सेंटर और जस्टिफाइड अलाइनमेंट्स। तो स्टूडेंट्स हम अपने टेक्स्ट को कर सकते हैं राइट, लेफ्ट या सेंटर अलाइन। तो ब्लैंक में क्या लिखने वाले हैं हम? हम यहाँ लिखेंगे अलाइन। चलिए मेरे साथ नोट कर लीजिए। जी स्टूडेंट्स, हम लोगों ने पार्ट ए को कर लिया है सॉल्व। अगर आप लोगों ने इन ब्लैंक्स को अभी तक फिल नहीं किया तो स्टूडेंट्स जल्दी से वीडियो को रिवाइंड करें और ब्लैंक्स को फिल कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, tick the correct and cross the wrong. Students हमारे पास हैं कुछ स्टेटमेंट्स जो कि राइट भी हो सकती हैं और रॉन्ग भी हो सकती हैं। रॉन्ग स्टेटमेंट्स में हम लोगों ने क्रॉस लिखना है और राइट में हम लोगों ने टिक मार्क करना है। तो स्टूडेंट्स चलिए मेरे साथ फर्स्ट स्टेटमेंट पढ़िए। It is not possible to undo a mistake in Notepad. हम लोगों ने नोटपैड पढ़ा था और हम लोगों ने देखा था कि वहाँ एक मेन्यू बार थी। मेन्यू बार में हम लोगों ने एक मेन्यू देखा था, एडिट मेन्यू। उस एडिट मेन्यू में क्या था? उस एडिट मेन्यू में हम लोगों ने देखा था एक अनडू का ऑप्शन, यानी कि आप लोगों से अगर नोटपैड में टेक्स्ट लिखते हुए कोई गलती हो जाती है स्टूडेंट्स तो आप लोग उसे अनडू कर सकते हैं। यानी कि ये स्टेटमेंट है बिल्कुल रॉन्ग। तो चलिए मेरे साथ इसे मार्क करें।
रॉन्ग। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए। नेक्स्ट स्टेटमेंट है zoom in command is used to see the image in bigger size. हम लोगों ने जूम कमांड पढ़ी थी, हमने पढ़ा था जूम इन एक कमांड होती है और एक कमांड होती है zoom out command. Zoom in command use होती थी अपने इमेज या डॉक्यूमेंट को बिगर साइज में देखने के लिए, और स्टूडेंट जूम आउट हम लोग यूज करते थे अपने इमेज या डॉक्यूमेंट को स्मॉलर साइज में देखने के लिए। तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट क्या कह रही है कि जूम इन कमांड यूज होती है अपने इमेज को बिगर साइज में देखने के लिए, यानी कि ये स्टेटमेंट है बिल्कुल ट्रू। तो चलिए मेरे साथ इसे मार्क करें। जी स्टूडेंट्स, अब हम अपने पार्ट बी की थर्ड स्टेटमेंट देखने वाले हैं। चलिए मेरे साथ देखिए। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए। In MS Word, the cursor is placed at left side of the character from where you start typing. MS Word में हमारा कर्सर कहाँ पर होता है? हमारे कैरेक्टर के लेफ्ट साइड पर होता है, जहाँ से आप लोग लिखना शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, आप लोगों ने देखा होगा जब आप लोग टाइपिंग कर रहे होते हैं एम एस वर्ड में, तो आप लोग जब टाइपिंग शुरू करते हैं तो आपका कर्सर कहाँ होता है? जहाँ से आपने टाइपिंग स्टार्ट करनी होती है उस कैरेक्टर के लेफ्ट साइड पे। यानी कि स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट है बिल्कुल ठीक। तो चलिए इसे मेरे साथ मार्क कर लें। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए। नेक्स्ट स्टेटमेंट है toggle case means to reverse the current status of case in sentence case. Students, toggle case use होता है आपके लेटर्स के करंट केस को सेंटेंस केस में चेंज करने के लिए। क्या ये स्टेटमेंट ठीक है? हम लोगों ने पढ़ा था कि टोगल केस यूज होता है आपके लेटर्स के करंट स्टेटस को रिवर्स करने के लिए, यानी कि अगर आपका टेक्स्ट लिखा हुआ है लोअर केस लेटर्स में तो टोगल केस क्या करेगा, उसे अपर केस लेटर्स में चेंज कर देगा, और अगर वो लिखा हुआ है अपर केस लेटर्स में तो उसे चेंज कर देगा लोअर केस लेटर्स में। यानी कि स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट है बिल्कुल रॉन्ग। तो चलिए मेरे साथ इसे मार्क करें। हमारे पार्ट बी की लास्ट स्टेटमेंट बची है, देखते हैं राइट होगी या रॉन्ग होगी। Redo command is used to cancel the effect of previous command. Students, हम लोगों ने पढ़ी थी अनडू कमांड और एक रीडू कमांड पढ़ी थी। हमने पढ़ा था अनडू कमांड यूज होती है आपके प्रीवियस टेक्स्ट को कैंसिल करने के लिए, याद है ना जी। तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट है बिल्कुल रॉन्ग। चलिए मेरे साथ इसे मार्क करें, क्योंकि प्रीवियस टास्क को कैंसिल करने के लिए हम लोग रीडू कमांड नहीं बल्कि अनडू कमांड यूज करते हैं। तो स्टूडेंट्स इस स्टेटमेंट के साथ हम लोगों ने पार्ट बी को भी कर लिया है सॉल्व। अगर आप लोगों ने इन क्वेश्चंस के आंसर्स को अभी तक नोट नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को रिवाइंड करें और इन्हें नोट कर लें। अब हम देखने वाले हैं अपनी एक्सरसाइज का पार्ट सी। चलिए मेरे साथ देखिए।
स्टूडेंट्स, Test Paper का पार्ट सी देखिए। पार्ट सी है मैच द फॉलोइंग। स्टूडेंट्स, हमारे पास है दो कॉलम्स और हम लोगों ने उन स्टेटमेंट्स को आपस में मैच करना है। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट देखिए, rectangular box in slide holding object is. हमारी स्लाइड में एक रेक्टेंगुलर बॉक्स होता है जिसमें होते हैं ऑब्जेक्ट्स। स्टूडेंट्स, वो क्या होता है, चलिए देखिए कॉलम बी में, delete a slide, word art, place holder. Students, place holder याद करें, प्लेस होल्डर क्या था? हमारी स्लाइड्स में होता है एक प्लेस होल्डर जो कि होता है एक रेक्टेंगुलर बॉक्स और उसमें हम लोग अपने ऑब्जेक्ट्स को रखते हैं जैसे कि टेक्स्ट, पिक्चर्स या शेप्स। तो स्टूडेंट्स, हम अपनी फर्स्ट स्टेटमेंट को मैच कर देते हैं प्लेस होल्डर के साथ। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए, नेक्स्ट स्टेटमेंट है स्टार्ट और फिर ऑल प्रोग्राम्स और फिर डैश, फिर हम जाएंगे कैलकुलेटर पर। तो स्टूडेंट्स जरा इसे गौर से देखिए, ये लिखे हुए हैं स्टेप्स। सबसे पहले हम स्टार्ट बटन को क्लिक करते हैं, फिर हम जाते हैं ऑल प्रोग्राम्स में और फिर हम कहाँ जाते हैं कैलकुलेटर को ओपन करने के लिए। याद कीजिए एक्सेसरीज में जाते हैं ना, एक्सेसरीज में हम लोगों को डिफरेंट प्रोग्राम्स मिलते हैं जहां पर हमें मिलता है कैलकुलेटर। तो स्टूडेंट्स जरा अब अपने कॉलम बी को देखिए। कॉलम बी में कहाँ आप लोगों को नजर आ रहा है एक्सेसरीज? ये देखिए लास्ट में। तो स्टूडेंट्स चलिए मेरे साथ इसे मार्क करें एक्सेसरीज के साथ। थर्ड स्टेटमेंट देखिए, थर्ड स्टेटमेंट है allows you to insert different styles of text. हमें हमारे डॉक्यूमेंट में different styles of text allow कौन करता है? देखिए कॉलम बी में डिलीट अ स्टाइल नहीं हो सकता students. Word art, word art एक ऐसी टेक्निक थी जो कि हम लोग अपने डॉक्यूमेंट्स में यूज करते थे, क्यों? डिफरेंट स्टाइल्स को ऐड करने के लिए। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग इसे मार्क कर लेते हैं वर्ड आर्ट के साथ। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए, select the slide, press delete key. Students ये है स्टेप्स। सबसे पहले हम लोग स्लाइड को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद हम लोग अपने कीबोर्ड से डिलीट की को प्रेस करेंगे। जरा याद करें और मुझे बताएं कि ये स्टेप्स कौन से एक्शन को परफॉर्म करने के लिए इस्तेमाल होते थे। नहीं याद आ रहा? कॉलम बी में देख लेते हैं। डिलीट अ स्लाइड, यानी कि स्टूडेंट्स हम लोग एक स्लाइड को डिलीट करने के लिए ये स्टेप्स फॉलो करते थे। कौन-कौन से स्टेप्स थे? सबसे पहले स्लाइड को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद हम लोग डिलीट की को प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड के जरिए। चलिए स्टूडेंट्स इसे हम मार्क कर लेते हैं डिलीट अ स्लाइड के साथ।
नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए, हाईलाइटिंग मीन्स टू। अब हमने देखना है कि हाईलाइटिंग क्या है। स्टूडेंट्स अपने कॉलम बी में देखिए, हम लोगों ने सारे वर्ड्स को मैच कर लिया है, सिर्फ एक फ्रेज रह गया हमारे पास, make a part of text different. जी हाईलाइटिंग का मतलब तो यही होता है ना कि हम लोग किसी टेक्स्ट के पार्ट को बाकी टेक्स्ट से डिफरेंट कर देते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोगों ने जब हाईलाइटिंग की थी अपने एम एस वर्ड में, तो स्टूडेंट्स हमारा वो वाला टेक्स्ट जिसको हम लोगों ने हाईलाइट किया था उस पर डिफरेंट कलर्स ऐड कर दिए थे हमने, याद है ना? तो हम लोगों ने उसे बाकी टेक्स्ट से डिफरेंट कर दिया था। तो स्टूडेंट्स अब हम लोग इसे मैच करेंगे इस सेकेंड लास्ट फ्रेज के साथ, तो ये स्टेटमेंट क्या बन जाएगी? Highlighting means to make a part of text different. ठीक है, तो स्टूडेंट्स इसी के साथ हम लोगों ने इस Test Paper को कर लिया है सॉल्व। अगर आप लोगों ने अभी तक इन क्वेश्चंस के आंसर्स को नोट नहीं किया तो स्टूडेंट्स वीडियो को एक बार दोबारा देख लीजिएगा और इस सारी एक्सरसाइज की एक बार प्रैक्टिस भी कर लीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।